निम्मी कॉलेज में साइंस की छात्रा थी। अक्सर वह रेफरेंस के लिए लाइब्रेरी जाती थी। एक दिन निम्मी कॉलेज की लाइब्रेरी में पढ़ रही थी। कुछ देर बाद वह बुक शेल्फ से दूसरी किताब लेने के लिए उठी, पर सुमित ने उसे देखा और पीछे जाकर खड़ा हो गया। तुम मेरे पीछे क्यों खड़े हो सुमित? और वो भी इतने पास?
अ, वो एक्चुअली मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ।
मैं तुम जैसे लड़कों के बारे में अच्छी तरह जानती हूँ। लड़कियों को प्रपोज करने के नए नए तरीके ढूंढते हो। मैं तुम्हारी शिकायत प्रिंसिपल मैम से कर दूँगी।
अरे अरे सुनो, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। मैं तुम्हें बताना चाहता था कि जो तुम्हारी शर्ट उस पर खून का धब्बा है।
ओह, मुझे इस बारे में पता नहीं था। सुमित, मुझे माफ़ कर दो। मैं तुम्हें गलत समझ बैठी सुमित। सॉरी सुमित।
अरे अरे घबराओ मत, कोई बात नहीं। ये लो मेरी जैकेट ले लो और तुम कमर पर बाँध लो ताकि वह दाग दिखाई ना दे।
Sumit thank you so much बहुत बहुत थैंक यू मैं, मैंने तुम्हें बिल्कुल गलत समझा और तुमने मेरी मदद की। क्या मैं आपकी ये जैकेट कल लौटा सकती हूँ?
हाँ हाँ बिल्कुल, कोई बात नहीं। अपना ध्यान रखो और मेरी जैकेट की चिंता तो बिल्कुल भी मत करो।
दो दिन बाद फिर निम्मी सुमित के पास गई और उसने उनको जैकेट लौटा दी। सुमित, आपने समय पर मेरी मदद कर दी। इसका बहुत बहुत धन्यवाद।
अरे कोई बात नहीं निमी, तो चले क्या फिर एक कप कॉफी पर अब?
चलो सुमित, थैंक यू. इसी बहाने आपके साथ बैठकर कुछ बातचीत भी हो जाएगी। रोज क्लास के बाद दोनों घंटों मिलते, बातें करते और धीरे धीरे उनकी दोस्ती प्यार में बदल गई।
बिल्कुल।
कॉलेज ख़त्म करने के बाद दोनों ने एक दूसरे को अपना लाइफ पार्टनर बनाने का फैसला कर लिया, यानी कि अपना जीवन साथी। परिवार वाले बहुत खुश थे और उन्होंने उनकी शादी तय कर दी और फिर उनकी खुशी खुशी शादी होगी। निम्मी बहुत खुश हुई और परिवार में अच्छे से एडजस्ट होने लगी। एक दिन सुमित बिज़नेस मीटिंग के लिए बेंगलुरु गए थे और निम्मी घर पर ही थी। सुमित की माँ ने घर में पूजा का आयोजन किया था।
निम्मी, अरे निम्मी बेटा, पूजा के लिए प्रसाद तैयार कर लेना और फिर हम सब मिलकर पूजा कक्ष में बैठकर पूजा करेंगे। जी माँ जी, मैं सब इंतज़ाम कर दूँगी और प्रसाद भी बना दूँगी। निम्मी रसोई में जाती है और पूजा के लिए सब तैयारी कर लेती है। फिर वह पूजा की थाली लेकर पूजा कक्ष में जाती है। जैसे ही निम्मी पूजा कक्ष में घुसती है तो उनकी सास निम्मी को देखकर कहती है, अरे करम जली, तूने ये क्या किया? तूने प्रसाद क्यों बनाया? माँ, मैंने ऐसा क्या कर दिया? मैंने तो बड़ी श्रद्धा से प्रसाद बनाया था। राधिका, अरे राधिका, छोटी बहू ने क्या कर दिया? बड़ी बहू राधिका, जल्दी आओ। क्या हुआ माँ जी, इतने गुस्से में क्यों हैं? देख जरा, निम्मी की साड़ी पर लगे खून के धब्बे को देख। उसके मासिक धर्म हो रहे हैं और उसने प्रसाद बनाया, पूजा कक्ष में भी प्रवेश किया, सारा घर अपवित्र कर दिया। राधिका, अब जाओ और जाकर प्रसाद दोबारा बनाओ। निम्मी को ऊपर वाले कमरे में छोड़ दो और घर के सारे नियम बताओ कि महिला को मासिक धर्म में पहले तीन दिन उपवास रखना होगा, सिर्फ़ पानी पीना होगा और उस कमरे में अकेले रहना पड़ेगा। मम्मी, आप ये क्या कर रहे हो मम्मी? मैं आपको कैसे समझाऊं? निम्मी, मैं कुछ नहीं सुनना चाहती, चली जा मेरी नज़रों से दूर। मम्मी जी, जमाना बदल गया है। प्लीज़ मुझे अपने कमरे में जाकर सैनिटरी पैड लाने दो माँ। हाँ, एक पुरानी चद्दर पड़ी हुई है उस कमरे में, उसी का इस्तेमाल कर ले। हम्म पागल कहीं की, ये इस्तेमाल करूँगी, वो इस्तेमाल करूँगी, बेवकूफ़ लड़की। तीन दिन बाद सुमित टूर से लौट आता है और वो निम्मी को ढूँढने लगता है, पर निम्मी उसे कहीं नहीं दिखाई देती। सुमित,
निम्मी निम्मी, माँ मैं निम्मी को कहीं देख नहीं पा रहा। वह बाज़ार गई है क्या?
नहीं नहीं, वो ऊपर वाले कमरे में बैठी है। उसको ये भी नहीं पता था कि हमारे घर के नियम क्या हैं कि मासिक धर्म में ऊपर वाले कमरे में रहना पड़ता है, तीन दिन का उपवास है और चटाई पर ही सोना पड़ता है और किसी को उसे मिलने की इजाज़त नहीं है। तू भी मत जाना उधर।
अरे माँ माँ समय बदल गया है। आपको अपनी सोच भी बदलने की ज़रूरत है। आज हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, लेकिन आपकी सोच आज भी आज़ाद नहीं हुई। आज भी आप उस रूढ़िवादी सोच के साथ जी रही हैं। हमें आज़ादी के पचहत्तर साल से भी ज़्यादा पूरे कर लिए हैं, लेकिन आपकी सोच एक सदी पुरानी महिला की सोच है।
माँ माँ मुझे नीचे आने दो। और ये कहकर निम्मी दौड़कर सुमित के पास आ गई और सुमित ने उसे अपने गले से लगाया और बोला, चलो निम्मी, हम इस घर से चलते हैं। और ये कहकर जैसे ही सुमित और निम्मी घर से जाने लगे तो माँ ने आवाज़ देकर उनको रोक दिया। सुमित, निम्मी, आज तुमने मेरी आँखें खोल दी हैं। जो पर्दा मेरी आँखों पर पड़ा था, वो तुमने खोल दिया। लेकिन मैं ये समझ चुकी हूँ कि ये एक प्राकृतिक नियम है और ये जो घटना है, ये हर महिला की ज़िंदगी में आती है। लेकिन आज औरतें माउंट एवरेस्ट तक पहुँच चुकी हैं और स्पेस तक जा चुकी हैं, पायलट इंजीनियर बन चुकी हैं और वो सब कुछ जब इन दिनों में कर सकती हैं तो मैं अपनी बहुओं को इस चीज़ से क्यों रोकूं? मुझे माफ़ कर दो राधिका और निम्मी, मैंने तुम्हारे साथ बहुत अत्याचार किया। सुमित, तुम भी मुझे माफ़ कर दो। सुमित, कुछ बोलते क्यों नहीं? कुछ तो बोलो।
अरे मैंने तो तुम्हें कभी कुछ गलत तरीके से सोचा ही नहीं था। तुम तो हमेशा से ही मेरी प्यारी बीवी हो और ये सब सोच तो मेरी अपनी सोच से बहुत दूर है। और ये सब बातों को मैं समझता हूँ, जानता हूँ और आज मुझे इस बात की भी खुशी है कि माँ ने भी तुम्हें पूरी तरह से अपना लिया है।
और ये कहकर सुमित, निम्मी, राधिका, माँ और सारा परिवार खुशी खुशी रहने लगा और उस घर में कभी भी लड़कियों पर पाबंदी नहीं लगाई गई और माँ ये सोच को अच्छी तरह से समझ चुकी थी, इस चीज़ को समझ चुकी थी। लाल रंग सुहागन की निशानी होती है, लाल रंग की बिंदी होती है, लाल रंग की चूड़ियाँ और सिंदूर होते हैं और यही जो लाल खून है, ये भी एक नया जीवन देता है, ये भी एक जीवन की शुरुआत है। तो हमें किसी भी तरह से महिलाओं को अलग नहीं रखना चाहिए। जब भी उनके पीरियड्स हैं, मासिक धर्म है, उनको परिवार का हिस्सा बना के रखना चाहिए और उनकी खास ज़रूरतों का ध्यान रखना चाहिए, पौष्टिक भोजन देना चाहिए और कुछ भारी काम नहीं करवाना चाहिए और आराम देना चाहिए, ना कि उनको अलग करना चाहिए।
तो हमें उम्मीद है कि आप सभी भी अपनी सोच बदलेंगे और आज़ादी के पचहत्तर सालों में साथ ही साथ हम भी अपनी सोच को बदलेंगे और साफ़ सफ़ाई का ध्यान भी ज़रूर रखेंगे।